हेलो दोस्तों, वेलकम टू मैके इनकल गाइड, फ्रेंट्स आज के वीडियो में हम बात करने वाले टूल इंजीनरिंग की, दोस्त टूल इंजीनरिंग में इससे पहले हमारी एक वीडियो चैनल पर अपलोड हो चुकी है, अगर उस वीडियो को अभी तक आपने नहीं देख तो आप हमारे चैनल पर जाकर देख लिएगा जो की वीडियो टॉप 25 इंपॉर्टेंट कुस्चन पर थी, लगभग आपका पूरा पेपर इनहीं टॉप 25 इंपॉर्टेंट कुस्चन से फसने वाला है, जैसा आपका CNC मशीन और आर्टोमेशन का पूरा पेपर, तॉप 25 इ लोको मैं इसके आंसर बताने वाला हूँ इस वीडियो में, ठीक है, जिन इस्टुएंट की तैयारी बिल्कुल भी नहीं है, या फिर लगता है उनकी बैक आजाएगी उनको, ठीक है, तो वो इस्टुएंट इस वीडियो क्या करेंगे, पूरा सूर्स लेकर लार्स तक मल्टिपल कटिंग टूल में आता है, ठीक है, मल्टिपल कटिंग टूल में आता है, मिलिंग कटर आपका वह होता है, क्या होता है, मिलिंग कटर एक क्या होता है, घूननी टूल होता है, मतलब रोटरी टूल होता है, जिनकी परीदी पर, मतलब बराबर की दूरी पर, साथ कारेखंड के संपर्क में आते हैं और कारेखंड तथा कटर की सापेच गती के फंपटरूब धात को काटता हैं ठीक है मिलिंग कटर का पूरा सिध्धान क्या है इसको देख लेते हैं यहां दोस्त एक बात और बता दू टूल इंजीनिरिंग में जितना ज़ादा आप फिगर पर फोकस कर लेंगे उतने ज़्यादा यह आप अच्छे नंबर लेकर आजाएंगे क्योंकि टूल इंजिनिंग अधिकतर दोस्ट फिगर ही इंपॉर्टेंट हैंस में अगर आपको फिगर इसका पता है अगर आप फिगर बना देते हैं थेवरी आपकी थोड़ी कम भी होगी तो चल जाएगा ठीक आपको पूरे पूरे नमबर मिल जाएंगे अगर आप थेवर आपको फिर और मिल जाएंग में है या पूर। आपने इसको देख लिया ऑप बात करते हैं व폰क्ता वोक्र कर सोदखेशन का घुमाओ गति की दिशा के आधार पर तो कौ Nous आपका घंड मैंकब कर म्रतुमें मैंट होता है तर देखें अब स्पेंडल के सिरों की तरफ से देखा जाता है तो यह दच्छना वर्थ दिशा में घूमते हुए क्रिया करते हैं वामा हर्स्त कटर क्रिया के अंतरगत इसी प्रकार देखने पर यह वामा वर्थ दिशा में घूमते हुए क्रिया करते हैं तो यह आपके राइट हैंड कटर औ जो कि आपके बोल्ड एक्जाम में आने वाले होंगे 100% ठीक है तो अगर आपको उसका वीडियो चीट आप हमें कमेंट करें कमेंट बॉक्स पर बता सकते हैं ठीक है तो अब बात करते हैं नेक्स टाप का जो दिया गया है मशीन पर कटर को बांधने की विधी के आधार पर न कि ये इनको टेप्री सेंग के सहारे मशीन के इसमेंडल पर सीधे पकड़ा जाता है और आपको ये फेशिंग कटर होता है तो या आपके कटर क्लाशिफिकेशन आप मिलिंग कटर दे रखा है ठीक है कटर दाथ की कुंडलीयों की दिशा के आधार पर देखी कौन-कौन से ह प्रत्यावरती कटर होता है इसी तरह आपका यह दे रखा है अब बात करते हम लोग यहां पर प्लेन मिलिंग कटर जो आपका होता है तो जो आपका मिलिंग कटर उसके elements क्या क्या होते हैं तो एक बार इसको देख लीजिए आप लोग बॉडी ठीक आउसड़ डायमीटर इंसाइड डायमीटर जो हता है ठीक है रूट डायमीटर हो गया विर्थाफ कटर हो गई चिप्स ह हो गया लेंड्स हो गई फेस आफ दा लेत हो गया कटिंग एजेज हो गई रूट का रेडियस हो गया तो इनके बारे में आप दे रखाई तो वन भाई बन करके आप लोग इसको क्या कट सकते हैं अब एक कोस्टन दोस्त आपकी बनता है टूल इंजिनिंग वे पांच नंबर को ठीक है तो आप उसी हिसाब से लगा लेजिए दोस्ट 75 नमबर पर मैंने इस उसी आप से बोल दिया है क्योंकि इसमें आपके अत्वा के कोस्टेन आते हैं मैंने उनको भी लेकर रखा है ठीक है वैसे तो एक्जाम आपका 50 नमबर का ही होगा लेकिन जो आपके अत्वा में लिजेगा इसकी पीडियाव के लिए आप हमारे टेलीग्राम से जुड़िएगा उसका लिंक आपको डिक्रिशन बॉक्सन मिल जाएगा ठीक है अब बात करते हैं नेक्स्ट आपका दिया है फिंस्पल आप लोकेशन डिजाइन में लोकेशन एक महत्पूर्ण पच्छे कह को फालो करना अनिवार हो जाता है ठीक है जैसे कि किसी इस्थान में किसी वर्स्त की इस्थिती तीन परस्पर लंब अच्छो बारा व्यक्त की जाती वह कौन-कौन से होती हैं एक आपकी सरल रेखी गति दी जा सकती और इसके अत्रिक्त वर्स्तु को इन्हीं तीनों अच्छो पर कौन सी रोटरी गति भी दी जा सकती है तो कुल मिलाकर इनकी कौन सी कितनी गतियां दोस्त हो जाएंगी इस प्रकार वर्स्तु की 63 संख्याओं यानि शिक्स डिग्रीज आफ ठीक है इस व्यवस्ता में कई साधन है तो आपका क्या था प्रिंस्पल आप लोकेशन वस्तु की आकरती पर आधारित उनकी सताओं के किनारों तथा कोड़ों के कुछ प्राक्तिक प्रास्प्रिक संबंध हैं संबंध क्या होते हैं एक्जामपल के लिए याँ पर देखे कार सताओं के दो अशन भुजाओं के मद्ध कोड़ नब्वे अन से कम होता है ठीक है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा आपका ये लोकेशन वाले चैप्टर से कोस्टन दोस्त और बनता है वो क्या है थ्री टू वन का सिध्धान्त क्या है ये सब आप फिफ्ट समेस्टर में प्रोडक्शन टेक्नलोजी में दोस्त पड़ भी चुके होंगे ठीक है थ्री टू वन का प्रिंस्पल क्या ये पूछता है तो इसको भी एक बार हम लोग देख लेते हैं इसमें उसी तरह आपकी च्छाइगतियां होती है शिक्स कर रखते हैं यह महातवरपूहण। है कि तीनो तल परसां लंबवाथ हैं कहने को आपका इंपॉर्टन they are वो क्या होते हैं एक दूसरे के लमबवत होते हैं तता सभी बिन्दू एक दूसरे से घ्रथा संभों में रखा गया है इस वर्सटु को 6 पिन एक से 6 द्रारा पूंड अब इस्थापित किया जाना है वस्तु की दिशा एक दिशा में दो सरल रेखी गती प्लस तथा माइनस दिशा में ठीक है तथा दो घूर्णिया गती आपकी होती है आपकी दो सरल गती होती है दो घूर्णी गती होती है यानि क्लॉकवाइस एक प्लस क्लॉकवाइस और एक एंटी क्लॉकवाइस द principle of location और 321 का सिध्धान्त क्या है यह दोनों आपके पांच-पांच नंबर वे कोस्टेन दोस्त पूछे जाने वाले हैं तो काफ़ी आदा important है यह ठीक है अगर दोस्त आपको टूल इंजिनर का previous year का question पेपर पर वीडियो चाहिए तो आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं उसको भी आपको प्रवाइड करा देंगे ठीक है अब बात करते हैं आपर आपका जो sliding clamp होता लेखिए वो क्या होता है उसकी बात कर लेते हैं जिग या फिक्चर के जिसमें क्लैम को केवल आगे पीछे नहीं सरका कर ही प्रयोक किया जाना हो आपका sliding clamp कहलाता है ठीक है इसके लिए जिग की बाड़ी में एक खाचा बना दिया जाता है जिससे क्लैम्प को एड्स के आगे भीछे सरकाया जा सकता है क्लैम्प का अगला सिरा कारे खंड की सतय को करता है जबकि पिछला सिरा खाचे में समा जाता है ठीक है आपका कहता है तो sliding clamp हा इसे तरह हम लोग बात करने दोस्ट आपका जो घुड़ी क्लैम्प होता है नि रोट्रेटरी क्लैम्प होगा वह क्या होता है देखिए यह व्यवस्था में एक घुर्णी क्लैम्प इस्टड तता धिबरी का प्रयोक किया जाता है कारे खंड को बाधने या खोलने के लिए क्लैम्प को उसकी अच्छे पर अधिक्तम नबबे अंस तक घुमाया जा सकता है इसके लिए क्लैम्प में एक हाचा बना दिया तता इस्टड में एक पिन लगा क्लैम्प तो से कहलाता है कि इसी तरह आपके यह आपकर दिएगए लोकेटिंग आपके डिवाइस कौन कौन से होते हैं उनको देख लिएगा पूछे जा सकते हैं आपके लोकेटिंग डिवाइस और जो आपका वी ब्लॉक है ठीक है यह कई बार पांच नंबर में कोश्चन आपका दोस्त बन चुका है यह आपके वही टॉप 25 इंपोर्डन कुश्चन का मै आने वीडियो पर पता रखें यह युक्तियां यह साधन जो 600 अंत्राइं गतिया यानि फ्रीडम आप मुव्मेंट्स में से कुछ पर अथ्वास सभी पर अवरोध लगाने हैं तो प्रयोक की जाती है क्या कहलाता है आपका लोकेटिंग युक्तियां कहलाती है आपका निय इक वी ब्लॉक के प्रयोग से अवरोध लगाया जा सकता है चित्र के अंसार याना प्रदोस्त चित्र भी डाइग्राम मैंने कहा आप से डाइग्राम बहुत जाजा इंपोर्डेंट तो डाइग्राम इन सब क्या आप लोग देख लीजिएगा ओयक्स तथा ओजड ततत है और जिन पर उपयुक्त साधन इक्जाम्पल के लिए यूख लेंप आधी से अंकुस लगाया जा सकता है ठीक जो आपका यूख लेंप होता है उन से भी इसमें अंकुस लगाया सकता है अब दोस्त आपका जो नेक्स शैप्टर है क्या है जीग तथा फिक्चर अग करेंगे और यह आप लोग पहले भी पढ़ चुके हैं जीग और फिक्चर फिब सेमेस्टर में प्रोडक्शन टेक्नोलाजी में जान लेते हैं आपके जीग और फिक्चर क्या होता जीग तता फिक्चर वह युक्तियां हैं जिनकी सहायता से परिश्ण तथा समय की बचत करने वस्तू की उतपादन दर को बढ़ा जाता है जीग और फिक्चर आपके वह युक्तियां आपके वह युट्या है बढ़ा सकते हैं जिनकी क्लासिफिकेशन जानेंगे और फिक्चर में डिफरेंस क्या होता है उसकी भी बात करेंगे ठीक है तो देखे जिग यह ऐसी उक्तिया है जो कारेखंड को होल्ड तदा लोकेट करने के साथ साथ एक अधिक कटिंग टूल को गाइड वा कंट्रोल करती है कहने का मलब आपकी द अधिक करने का काम करता है जो कि आपका फिक्चर है क्या करता है पर मशीनन शंक्रिया कको करने के लिए कारेखंड नख़न को पकाड़ना तथा सपोर्ट प्रदान करने के लिए में जीग और फिक्चर का यूज करना पड़ता है ठीक है वर्क प्राइस को सही इस हितिती में पकड़ने के लिए तथा करतन टूल अत्वा कटिंग टूल को गाइड करने के लिए जिससे सभी उतपाद एक समान बन सके हैं ठीक है इनका प्रयोग से क्या होता है इनके प्रयोग से मार्किंग मेजर्मेंट तथा कारखंड को सेट करने की विधी नहीं करनी पड़ती कहने मलब जीग और फिक्चर का यूज करने से हमें क्या करना पड़ता है मार्किंग नहीं करनी पड़ती है और मेजर्मेंट की भी ओसकता नहीं होती है क्योंकि ये टूल को भी गाइड कर जाती है और तूल को गाइड करने की अच्छता नहीं पड़ती अब बात करते ही यह पर आपका ड्रीलिंग जीग एंड इस टाइप अब आपके बात ट्रिंग जी ख honor यहां पे दे रखते हैं कर विए इसी तरह आपके जिग के रखें और एक तरह आपसे फीक्चर बढ़ेंगे हो सकते जोन खोंसरे किस्तरय बंजें जिग क्या है और जिठ करकारों को बताईए कि नीई उन में से किनि एक या दो के बारे होताएं इस ही तरह का फिक्चर कह भी दोस्ट को वर्क होल्डिंग युक्ति है जिसका उपयोग कारेखंड में छेद करने के लिए किया जाता है इसमें बरम से मतलब ड्रिल है यहाँ पर या रिमर आधी टूल को अविस्थापी तथा गाइड करने के लिए कठोरी क्रत ड्रिल बुस या जिक बुसों का प्रयोग किया जाता ह इनको गाइड करने के लिए ठीक है इन बुसों में ही ड्रिल को गुजार कर कारेखंड में छिदर की जो क्रियाएं वो की जाती है इस प्रकार ठीक स्थिती में तदा यर्थार्थ छिद प्राप्त होते हैं जिक पर इन बुसों को बुस प्लेट में लगाया जाता है जिस का इस प्रकार बनी होती है कि कारेखन प्रत्ते एक बार उसी इसी इनिश्चित रूप में अब इस्थापित होता है ठीक है कि क्या था आपका ड्रिलिंग जीग था अब बात करते हैं ड्रिलिंग जीग आपके जीग होता है इनके प्रकार देखिए तो आपका जो होता है कौन सो पर किया गया तो हो सकता है इसमें आपसे बोल देख किनी एक या दो जिक के बारे में मुझे जो लगता है आपसे टेंप्लेट जीग चैनल जीग और यह जो लीव जिक दे रखा और इंडेक्शन जीग इनहीं के बारे में पूछेगा यही तीन चारा पढ़ लीजिएगा बस इनहीं के बारे में आपसे पूछ लेगा या फिर बोल देख किसी एक के बारे में बता दीजिए ठीक है इसी तरह आपका दे रखा डिफरेंट्स टाइफ आप फिक्चर अब फिक्चर के प्रकार्स भी दे रखें तो कौन-कौन से होते हैं देखिए फिक्चर सिंपल फिक् इसेंबली फिक्चर इंस्पेक्शन फिक्चर एंगल प्लेट ठीक है और प्रोफाइल फिक्चर मल्टिप्लिकेशन फिक्चर तो यह आपके क्या है फिक्चर के प्रकार्स दे रखें इतना आपको दोस्त समझ में आ गया होगा अब हम लोग जो आपके जिग दे रखे थे इनके बारे में वन बाई वन करके जान लेते देगी आपका टेंपलेट जिग क्या होता है यह अत्यंत सरल जिग होता है क्या होता है बहुत ही सरल जिग होता है सिंपल जीग होता है एक तरह से जिसे कारेखंड पर रखकर और हाथ से पकड़ कर कम व्यास के छिद्र किया जा सकते हैं टेंप्लेट जिक का उपयोग सामानेता फ्लेंज आधी पर किया जा सकता है जिससे बोल्ट अथवा इस्टर्ड लगाने होते हैं तो यहाँ पर टेंप्लेट जिक का डाइग्राम भी दे रखा है तो डाइग्राम बहुत इंपोर्टेंट अगर इस पीडियाप में आ आपका चैनल जिक होता है वह क्या हता है ुसको एकबार भी देख लेते हैं देखें ये जिन channel के आकार की होती है कैनेग मलब यह जिग जो है आपकी चैनल के आकार कही होती जिसकार एक खंड में ज्खिद्र करने होते हैं उसे जिकolf के पेंचो की शाहता से पकड़ लेता है जो भी आपका वर्कपीस है अगर जिसमें हमें छेद करने उसे क्या करते हैं लोग जिक के पैंचों की सायता से पगड़ लेते हैं जिक का प्रयोक सामानत है समित आक्रती के कारेखंडों के लिए किया जाता है यह इस प्रकार डिजाइन की जाती है कि मशीन अव्यों की एक से अधिक सेतों पर कारेखंडों की इस्थिती को बिना बदले हुए मशीन करिया की जा सकती है यह थोड़ा महंगी होती है परन्तु बहुत बहुत अधिक मशीन समय तता पदार्थ हैस्तरन समय बचाती है ठीक है तता तीन सतों पर मशीन कारे करने की छमता रखती है तो यह था आपका चैनल जीग तो यहाँ पर आप देख सकते हैं चैनल जीग का एक छोटा सो डाइगरम उने बना रखा है इससे आपको इसका बेनिफिट मिल सकें अब बात करते हैं यह आपर जो आपका लीव जीग जो दे रखा है उसकी बात करें देखें यह क्या होता है यह जीग एक छोटी जीग होती है ठीक है क्या होती एक छोटी जीग होती है जिसमें एक कबजे दार पती पर टूल को गाईड करने के लिए बुस लगे होते हैं जिग में कारेखंड को पगड़ने के लिए आउशक दाब कब्जेदार पत्ती या अंगुंग पेच द्वारा लगाया जाता है कब्जेदार के को जिग बॉड़ी पर लगाने के लिए उसे एक सिरे पर पिन लगा कर कब्जेदार बनाया जाता है है ठीक है एक आई बोल्ट पिन के सहारे जिग बॉड़ी में लगा होता है जो आपका क्रते है अपका क्या आप बात कर देने लिए जिग क्या पर देता है यह जीक सामानेंथा एक boxes आकार का, आकार की आत्वह अंग के चारो तरब एक framework के रूप में बनाया जाता है, देख்येआ नाम से ही पता चल लुख into box box के आकार का ही बनाया जाता है, इसका प्रयोक सामानेंथा किसी प्रकार के कारे खंड में, दो या अधिक साइड से, छिदर चिदर बनाने के लिए किया जाता है, इसका जो यूज़र अपका वर्गपीस है उसमें अदिक साइड से इंद से प्रयोक किया जाता है, जिक को घूमाओ कर उसकी प्रतेक साइड ड्रिल स्फेंडल के नीचे लाई जा सकती है क्योंकि जिग को वांचित स्थितियों में घुमाया किया जाता है अता उसे टेमप्लेट जिग के नाम से जाना जाता है ठीक है तो आपको इतना समझ में आगे अब बात करने दोस्ता आपका फिक्चर क्या होता है में यूज आपको पता है फिक्चर का क्या कियाता है फिक्चर को हम लोग जो आपका वर्कपीस होता है उसको पकड़ने के लिए करते हैं और लोगेट करने के लिए करते हैं तो हम लोग बात करते हैं कुछ फिक्चर को यहाँ पर जान लेंगे यसे आपका टर्निंग फिक् यानि कि जो आपका लेट मशीन का थ्रीजा चक होता है फोर्जा चक होता है फेस प्लेट होती है ठीक है कॉलेट हो गई मैंड्रिल हो गई आधी यह सभी मानक युक्तियां है जिनकी साहता से अधिकतर कारेखंड को पकड़ा जाता है परंदु कभी कभी जटिल आकृतियां व सरलता पूरग पकाड़ने तता बदलने के लिए आपको समझ में आ गया होगा जिग वाले चैप्टर से केवल आपका 15 नंबर का लगभाब उच्छे जाना वाला है 15 से 20 नंबर का तो इतना ध्यान रखिएगा जिग चैप्टर को अच्छे से पढ़िएगा जिग और फिक् अले का सब्सक्रा hey मिलिंग Мос्जीन पर कारेखंड को पकाड़ने त case अव उस्फापित करने का है क्या है मिलिंग म्शीन में का रखोंड को पकरने अध्हुछा अश्छार प्रकार की म्लिंग मिलिंग फिक्चर को प्रदर्सित किया गया है किया कि इस नाटिग एक़िए की तेम्ह पर कसकर फेस बिल काटकर मशीन है किया की जाती है ठीक दीघा आता है क्या मिलिंघ चर्ट करता है कि मीलडिंग चर्टिक फैक्छर मिल करने वाले जो आपका वेल्डिंग 실क्चर है वो क्या करने के लिए ब्रत दिकों करने के लिए लोग वेल्डिंग फिक्चर का यूज करते हैं और इसके वेल्डिंग फिक्चर के जो लाभ है वह भी निम्न है वेल्डिंग से पूर्ड कारखंडों कारखंडों को सही सिती में रखा जा सकता है तता वेल्डिंग के दौरान भी इन्हें सही सिती में बनाए रखा जा सकता है वेल्डिंग की सुविधा जनक तथा सुरच्छित इस्थिती प्राप्त होती है वेल्डिंग फिक्चर का यूज करने से दोस्त इतना आपको समझ में आ गया होगा योग वीडियो अच्छा लग रहा हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा अब बात करते हैं देखिए एक बार आपको बता देखता हूँ क्योंकि मटेरियल के बारे में आपसे पूछेगा आपका मटेरियल का भी चैप्टर इससे अट्रेश्ट है प्लेन कार्बन स्टील में कार्बन की मात्रा 0.8 से लेकर 1.5 परसंट तक होती है कार्बन इस बात का प्रमुग लच्छड यह है कि इन टूलों को टूलों में उश्मा एम घिशान प्रतिरोध अपेच्छा क्रत कम होता है इन टूलों में हाठ हाइटनेस कम होती है तथा यह टूल 200 डिग्री से 200 डिग्री से अपनी कठोरता क्या करते हैं खो देते हैं यह टूल केवल निम्न करता है चालो लगभग जो आपके 12 मीटर प्रति मिनट पर ही उप्योग किये जाते हैं तर यहाँ पर प्रस्त मात्रा दे रका है कारबानान की प्रिसत मात्रा है और यह पर आपके सलिकान की दे रखा है इसी तरह आपकी मैग इन यूस कहा है प्लेन के यह यूस इस पर committed किया जाता है अब इसी तरह आपका दे रखा medium alloy steel देखी यह क्या होती है इसको देख लेते हैं टूल की कठोरता को बढ़ाने के लिए इस पात में साधारन कारबन साधारन साधारन कारबन से उसमें भंगुरता बढ़ जाती है परन्तु यदि उसमें chromium और maladium की थोड़ी सी मातरा कर मिला दी जाए तो टूल क्या होता है टूल stress की कठोरता में पर्याक्त व्रद्ध हो जाती है ठीक है घिसन प्रतिरोधक्ता को बढ़ाने के लिए इसमें कभी कभी चार परसंट टंगेस्टन को भी क्या करता है मिलाया जाता है ठीक है परन्तु यह इस अपनी हाठ हर्टनेस खो देते हैं इसी तरह आपका हाइश्पीड स्टील दे रखा है तो इसको भी एक बार देख लीजेगा और इसके बाद हाइश्पीड स्टील अठारा चार एक यह सब दे रखें तो इनको एक बार आप लोग पढ़ लीजिएगा ठीक है अब बात करत 4% आपका टंगेश्टन है 4% क्या क्रूमियम है और एक परसेंट आपका क्या है वनेडियम होता है उच्च गति इस बात में टंगेश्टन मिलाने से ही क्या होती हाठ हार्डनेस तता जो इसकी होती इस्टेटबिल्टी बढ़ जाती है यह इस बात उत्तम प्रकार के टूल इस बातों में से एक होता है ठीक है इसे अधिक प्रभाव साली बनाने के लिए वैनेडियम के प्रसत मातरा वो कुछ व्रतिक कर दी जाती इसी तरह आपका ये भी दे रखा है और पांच नमबर पर ये भी आपके दोस्त पूछे जाते हैं अब बात करते हैं जो आपका देख स्रैमिक्स अथ्यंत कठोर्क पदार्थ होता है इनको क्या होता है सेंट्रित एल्मूनियम और विविन बोरा नाइट्रे चूड़ों से बनाया जाता है इन चूड़ों को भली भाती मिलाकर इने लगभग सत्रासों डिग्री सेंट्रिक पर दाप पर हार्ट प्रेश्ड ठी तूल करके चोड़ा जाता है इनका यूज यूज होते उसमें किया जाता है बारा सथे की सेंट्डि étant पर भी तब्ल्हट ठोड़ता बनाए रखने हैं इस़ी तबाकं डानने रखा है उसको एक बार आप देख लिजिए आपको पता है डाइमन क्या है जो सबसे ज़्यादा कठोर पदार्थ होता है ठीक है विस्टोगा इससे ज़्यादा कठोर कुछ भी नहीं होता है यह कठोर पदार्थ है जिसका प्रयोग एक कठोर पदार्थ के कटिंग में होता है जिने अन्य पदार्थों में टूल द्वार करना संथा नहीं हो पाता है यह ऐसे नयुकर पर लगाने के लिए भी प्रयोग किया जाता है। यहां एक्युरेशी तक प्रिशक्रक्रत था करता हुद यहां के कल दूप रबड़ काश्टीक तथा अन्य टता कर्द रफी क्लीट लोग किसे काटते हो लोग डामेंड की जो चलकी टिफ होती है उसी से ग्लास को काटते हैं तब यो तूटता नहीं है इतना आपको समझ में आ गया होगा अब बात करते हैं दोस्ट हम लोग यहाँ पर दे रखा study of commercial available cutting tool इस पर दोस्ट मैं पहले ही वीडियो बना चुका हूँ study of commercial available cutting tool तो मैं इसका link जो telegram चैनल पर provide करा दूँगा तो वहां से इसको आप लोग देख लीजिएगा जिसका मैं बता चुका हूँ तो इसको मैं दुबारा रिपीट नहीं करूंगा क्योंकि वीडियो भी काफी यादा लंबा हो जाएगा ठीक है और वाट्सप ग्रूप से जुड़ जाएगा टेली ग्राम से जुड़ जाएगा लिंक दोनों का डिपूर्शन बॉक्स पर दोस्त मिल जाएगा वीडियो अच्छा लग रहा हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा ठीक है अब बात करते हैं यहां पर जोखिए जो अब भरसर आरी है कुलहारी है ब्लेड है यह सब मैं प मतलम उनमें कटिंग के लिए एक ही एज होती है वो आपके सिंगल पॉइंट कटींग टूल कहलाते हैं अब मल्डी पॉइट गटींग टूल आपके बुठीक से अधिक कटिंग एज होती है वो आपके ऐज हो गालाते है बाटा होता है और इसका बुरा डीटेल में दिया गया इसकी नोस पर अल प्रत्रिज्जा स्मॉल रेडियस की गुलाई बनी होती है नोस को गोल बनाने से कटिंग एज की जो क्या थी स्टेंथ में व्रत्ध हो जाती है ठीक है इसकी सैंग की अनप्रस्त काट सामानेता वरगा सिंपल सा तो डायराम को देख लीजे ऐसे ही आपको मिल्कूल एक्जाम में बनाना है सिंगल पॉइंट कटिंग तूल ये इसका बेश हो गया ये कमद्द में अब इसके बारे में इसका जो में पार्ट से सिंगल पॉइंट के परके करके दे रखें एक चीज को जरूर याद रखेगा जो आपकी आप मिलिंग और डाउन मिलिंग है वह 100 परसंट आपके वोल्ड एक्जाम में पूछी जाने वाली है क्योंकि कई बार 5 नंबर पर पूछी जाज कि अप मिलिंग और डाउन मल्टिपॉइंट कटिंग टूल क्या होते हैं ऐसे कटिंग टूल जिसमें एक से अधिक कटिंग है जोती मल्टिपॉइंट कटिंग टूल करते हैं जैसे मैंने अभी आपको बताया मल्टिपॉइंट कटिंग टूल होते हैं आपका जैसे ड्रिल हो गया ब्रोच हो गया रिमर ह कर तूल और ग्राइंडिंग विल्स हो गय है इसंड मुल्टी पॉइंट कटिंग्वी टूल एक आते हैं दिए गशी numero क्लासिफिगेशन के मौरां पर टू आ दो कि यहां। देखिए, axle face rotary tool, अच्छी प्रष्ट घुर्णी ओजार ऐसा tool है, जो करतन के दवरान घुर्णी दिशा तो करते हैं, साहाथ ही अच्छी दिशा के पस्चात गती भी करते हैं, ठीक है, प्रमुख प्रकार के अच्छी प्रष्ट घुर्णी ओजार निम्न है, यसे आपका twist drill हो सब्सक्राइब करते हैं तो बात करते हैं आपका जो यह दे रखा है इनका ड्रिल की अच्छ में बना कोड सामानिता उनसेट डिगरी का होता है इस कोड को कटिंग एंगल कहा जाता है दोनों की और कि करतन कोड के कोड जो आपके होते लिप एंगल कहा जाता है इस प्रकार लिप कोड का मान 69 प्लस 69 अर्थाद 118 होता है करतन कोड के पीछे कि धातु क्या होती है ग्राइंड करके कुछ टेपरिट की जाती है जो आपके कटिंग इसकी सेंग होती है थोड़ी से टेपरिट बन पर बनाए रखिए हमने जो की तौर पर टाइग्राम दे रखा आप इससे अच्छा बनाने की दोस्त करिए अब बात करते हैं आपका रिमर क्या होता है देख लिए रिमर की बात करेंगा रिमर का यूज क्या जब भी हमकिसी जो आपको repeat से एकश वो solid रहता है उसमें हम छेद करने के के लिए हम लोग drill का यूज करते हैं इसके बाद उसके जो अंदर की इसफ फिनिस करने के लिए हम लोग दोस् happiest करते हैं इतना आपको समझ में आ गया होगा देखिए रीमर के द्वारा टुष ड्रिल द्वारा निर्मिच छिद्र को अधिक एक्यूरेशिया फिनिस का बनाया जाता है देखो जैसे मैंने अभी आपको बताए तीन एमेम व्यास पर चार नालियों से लेकर पचास एमेम व्यास पर सो इस तरह आपके रिमर बहुत सारे दे रखे है तो इनको आप लोग देखना चाहें तो एक बार देख लिजिएगा एक बार यह जरूर देख लिजिएगा दोस्त चिप छीलन की रचिना चिप फॉर्मेशन क्या होता है ठीक है छीलन निर्माण होने की मूल विधी क्या है इ अब प्लेन मिलिंग कटर दोस्त इसकी बात हम पहले भी कर चुक है लेकिन आपसे खाली कोश्चन ऐसे भी पूछा जा सकता है अब बात करतें नेक्स्ट और लास्ट कोश्चन जो आपका हंड़र परसेंट पांच निंबर पर आने वाला है कोश्चन जीग और फिक्चर चै आपको जीग और फिक्चर में डिफ्रेंस बताना होगा ठीक क्या होता है देखें जैसा मैंने आपको मताया जीग क्या होता है जीग आपको वर्कपीस को होल्ड तो करता ही करता है लोकेट भी करता है साथ में जो आपका टूल होता है उसे भी गाइड करता है देखें यही पड़ लिजेगा नेक्स्ट आप का दे रखा है जिग का प्रयोग ड्रिलिंग टेपिंग और रिम रिंग आधी कारणों द्वारा किया जाता है जबकि फिक्चर का प्रयोग मिलिंग सेपिंग प्लेनिंग और टर्निंग आधी ऑप्रेशन करते समय जो आपको पकाड़ने के काफ जीग होते हैं शे लिए हैं जो कारणा टारी खंट दोस्ता नहीं परती है शिक्चर का परती हैं 잡्र में मारकिंग किया हो सकता दो SEC पड़ती हैं इसी तरह नेकश्ट आप इन्हें प्रेयोक किया जाता है इन्हें प्रेयोक करने के लिए आपकुषल कारी गरों से काम चलाया जाता है जिग है अगर इनका यूज़ कर रहे हैं आपका कुसल जो आपका वरकर है वह इतना एक्सपर्ट नहीं है तो भी काम चल जाएगा बड़ जो फिक्चर का यूज़ करते हैं इसके लिए में कुसल कारीगरों की यूज़ की ओसकता पड़ती है जिग का हस्तनांत्र आसान होता ह है और फिक्चर का अस्तनांत्र थोड़ा कठीन होता है यहीं मतलब जिग कोई की सांद दूसरे सांदक ले जाना एकदम सराल होता है जैसे मैंने अभी आपको बदा रखा था चिप या स्कर्व को हटाना कठीन होता है चिप तथा स्वार्फ को हटाना असान होता है तो यह दोस्त आपके जिग और फिक्चर में डिफ्रेंस थे दोस्त आज के वीडियो बस इतना ही वीडियो अच्छा लगाओ तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा ठीक है चैनल को सब्स्राइब कीजिएगा और इसकी पीडियाफ और नोट्स के लिए होगा टेरी ग्राम से जुड़ जाएगा इसका लिंक आपको टेक्षिन बाक्स पर मिल जाएगा